हेलो दोस्ता आपको बाख दोस्वागा थे मेरी चैनल में तो इस्टार्ट करते हैं स्टेटेक्स तो इस्टेटेक्स का रिविजन करवाने मालों मैं आपको लिए बहुत सारी आसी रिविजन से दिशला चुका हूँ आपको पहले chapter पहड़ाशक कुम तो आज श्टार्ट करते हैं अपना लाया chapter, statics, math तो इसको मैं अपने को तुप पहले देहना है mean, तो mean जियो हता है mean होता है one, को मैं इसको आपको revision करवा देता हूँ पहले तो आप देख सकते हैं, आपको revision करवाने वाल हूं तो स्क्रेटिक्स करीपन देख लेए तो अर्थमाटिक में होता है Summation of all upon total numbers यह दी frequency direction को квckly करके तो फिर mean division को होता है X-by-Xx है जहे है इसमे अने टम X बार am Median for org के लिए हो जाता है n plus 1 upon 2 और even के लिए हो जाता है n upon 2 plus n upon 2 weas and one upon 2 x-square upon n, इंका summation, standard deviation, variance का root, मतलब sigma, mod, होता है, यह formula होता है, 3 median-2, meaning, direct question फूल लेता है, बहुत पार, यह उता है, side mean deviation equal to 4, standard deviation, यह भी एक formula की तरही है, आप यह आपके कर सकते हो, फिले, आदे, coefficient of dispersion, coefficient of dispersion होता है, sigma upon x into 100, यह इसका variance हो जाता है, median L plus f0 minus f1 to f0 minus f1 minus f2 into h, f0 जो अपनी frequency f1 उससे पहले वाली, और f2 उसके बाद वाली, L उसकी lower limit, और x उसके बीच का difference, तो फिर question पहले आते हैं, तो इसमें अपनों को निकालने मीन और इसकी frequency दे रखेंगे, तो मीन निकालने में बताया था आपको, xify plus xify अपन add करते हैं, 1 into 1, 1, 1 upon 2 into 2, 1, तो 1 plus 1 plus 1 and 10 तक add जाएंगे और इधर frequency, तो 1 plus 2 plus 3, यह मैंने आपको progressional series में बताया था, आपने वह वाले lecture नहीं देखा तो आप मेरे चैनल पर जाके देख सकते हों, तो 1 plus 2 plus 3 हो जाते हैं, n plus 1 upon 2, तो इसका answer आजाएगा, n upon n plus 1 upon 2, तो फिर आते हैं, पन gm of number, तो gm of number यह मैंने आपको progression series में बताया था यह होते हैं, n, a1, a2, a3, a4, a5, तो यह करेंगे हैं, तो आपन तो यह आजाएगा, 4 into 5 into 10 into 20 into 25 और इसका 5th root, तो जब आप इसको solve करेंगे तो यह आजाएगा 10, then, hm क्या होता है, hm मैंने लिखी रखा है, n upon 1 upon a1 plus 1 upon a2 plus 1 upon a3, तो 3 time में इसमें तो 1 upon 2 plus 1 upon 3 plus 1 upon 4 इसको अपन solve करेंगे, तो answer आजाएगा, फिर अपनको निकाल लाए medium of, hm मतलब harmonic mean, median of following frequency distribution, तो पहले इनको अपनों SND और आप जमाले है, तो देखो, यह दे रहा है कुश्चन हो तो 3, 6, 7, 10, 12, 30, तो इसको median निकाल लाए जाए, यह तो इसके होगी XI, और यह इसकी cumulative frequency, cumulative frequency कैसे निकाल के आप देख सकते हो, जैसे आप भूंगो यह 3 जे रहा है, तो 3, फिर 7, add करते जाएंगे, अपन 6 की जाए, frequency 4, 7, फिर 7 की बार, 7 की frequency यह 13, तो 7 plus 13, 20, 10 की frequency 2, 20 plus 2, 22, then 12 की 8, 22 plus 8, 30, and then 15 की 10, 30 plus 10, 40, तो N हांगे 40, तो यह नहीं आपको बताया थे, N upon 2, N upon 2 का लाए, 20 plus 21 time upon 2, 20 time upon 7, 21 तो है नहीं तो आपन इससे before precedence ले लेंगे, मलब 10 ले लेंगे, ओके, then the mode of the following frequency, तो इसका अपन को mod निकालना है, तो इसका mode के भी निकालना है, मैं आपको formula पताया था, तो इसमें जब large स्वाल देख सकते हैं कितने बार 8 बार आ रहा है, तो इसका जो late frequency होगी, वो 8 होगी, तो इसकी बीच के निकालना लेंगे, तो 20.5, plus 8, minus 7, upon 2, into 8, minus 7, minus 6, into इसकी बीच का difference 10, यह formula मैं आपको बताया था, formula बुक में आप ऐसा बना, then mean deviation of the observation यह दे रहा है अपनगो, तो इसमें क्या जानना है अपनगो, तो mean deviation निकालना है, तो mean deviation कैसे निकालते हैं मैं आपको बताया था, xy-x are n upon, तो बाले median निकालने हैं तो इनको ascending में जमाएंगे, फिर 46 plus 48 upon 2, तो time देखेंगे तो आपनी आड़ेगी वो 47 आ रहेगी, तो फिर 47 में से अपन माइनस करेंगे हर किसी को, तो 47 minus 70 is equal to 13, minus 13 आएगा पर अपन इसमें माड़ेंगे तो यह plus में आएगा, इसमें को आड़ेंगे 86, तो 86 upon total number 10 है, तो 86 upon 10, 8.6, यह आप गर पर टाज़ गर सकते हैं इस चंसर भी आपका 8.6 आएगा यह आपके अंबर के, then the variance of series को variance निकालने, तो variance निकालने के लिए क्लिए क्या करते हैं अपन, इसे manage करते जालेंगे तो last में अबना आ जाएगा, n plus 1 upon 3 into d square, then the sum of square of deviation for 10 observation taken from mean 50 is to 50 the coefficient, तो coefficient of variation को formula बताया था आपको मैंने sigma upon x into 100, sigma upon x, x के 10 में arithmetic mean, तो 250 upon 50 equal to 5, तो यह आगे अपना 10%, okay, तो यह आपका chapter खत्म होगे, static text, तो आपको यदि पसंद आए तो mark करे, and thank you.